आज मैं आपके लिए 21 सितंबर 2021 के मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर आया हूं। फ्रेंड्स, मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है। फ्रेंड्स, आज की क्लास मैं ले रहा हूँ, कल से मैम कंटिन्यू करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस संस्था ने अब ease of doing business report जारी करने पर रोक लगा दी है? सही आंसर इसका ऑप्शन बी, विश्व बैंक। विश्व बैंक यानी कि वर्ल्ड बैंक ने ease of doing business report जारी करने पर रोक लगा दी है, ये आपने याद रखना है। इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। वर्ल्ड बैंक यानी कि विश्व बैंक के अनुसार उसने देशों में इन्वेस्टमेंट के माहौल पर ease of doing business report प्रकाशित नहीं करने का फैसला किया है। वर्ल्ड बैंक के अनुसार उसकी जांच में वरिष्ठ अधिकारियों की ओर से डेटा में गड़बड़ी करने का दबाव डालने का पता चला है। फ्रेंड्स, इसी कारण से विश्व बैंक जो कि ease of doing business report को जारी करता था, इस पे अब इसने रोक लगा दी है। ठीक है, अब फ्रेंड्स देखो, इस क्वेश्चन में बात हुई है विश्व बैंक की यानी कि वर्ल्ड बैंक की, तो हम विश्व बैंक के बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि विश्व बैंक की स्थापना हुई थी जुलाई 1944 में। विश्व बैंक का मुख्यालय वाशिंगटन डीसी यानी कि संयुक्त राज्य अमेरिका में है। विश्व बैंक के अध्यक्ष हैं डेविड मालपास और विश्व बैंक के एमडी एंड सीएफओ हैं अंशुला कांत, ये भी आपने याद रखना है। फ्रेंड्स, मैं आपको जितनी भी एडिशनल इंफॉर्मेशन दे रहा हूं सब अपने आप में क्वेश्चन है और एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस राज्य ने कैटली मछली को राज्य मछली घोषित किया है? सही आंसर है ऑप्शन डी सिक्किम। सिक्किम राज्य ने कैटली मछली को राज्य मछली घोषित किया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि जो कैटली मछली है जिसे कि सिक्किम राज्य ने राज्य की मछली घोषित किया है, इसका जो फ्रेंड्स वैज्ञानिक नाम है वो है नियोलियो नियोलिसोचियस हेक्सागोनोलेपिस। ठीक है, ये वैज्ञानिक नाम है और इसका जो फ्रेंड्स लोकल नेम है यानी कि स्थानीय रूप से जो उसको जाना जाता है वो कपूर महसीर के नाम से जाना जाता है। ठीक है, ये तीनों नाम आपने याद रखने हैं। कैटली लोकल नेम है वहाँ पे सिक्किम में, कपूर महसीर, और मैंने आपको वैज्ञानिक नेम क्या बताया, नियोलिसोचियस हेक्सागोनोलेपिस, ये भी आपने याद रखना है। कैटली मछली के महोत्सव को उजागर करने और इसके संरक्षण उपायों पर जोर देने के लिए यह निर्णय किया गया है।
मछली का उच्च बाजार मूल्य है और राज्य में जनता द्वारा इसे अत्यधिक पसंद किया जाता है, इसलिए सिक्किम राज्य की जो सरकार है इसे इसने इसको राज्य मछली घोषित किया है। बात फ्रेंड्स यहाँ पे सिक्किम की हुई है तो सिक्किम के बारे में जान लेते हैं। सिक्किम राज्य की जो स्थापना है 16 मई 1975 को हुई थी। सिक्किम की राजधानी है गंगटोक। सिक्किम के मुख्यमंत्री हैं प्रेम सिंह तमांग और सिक्किम के गवर्नर हैं गंगा प्रसाद। सिक्किम के मुख्य न्यायाधीश हैं जितेंद्र कुमार माहेश्वरी। और आपको बता दूं कि सिक्किम के तीन पड़ोसी देश हैं, एक है फ्रेंड्स भूटान, दूसरा चीन है, तीसरा नेपाल है। वहीं अगर हम बात करें सिक्किम के पड़ोसी राज्य की तो फ्रेंड्स पश्चिम बंगाल सिक्किम का एक पड़ोसी राज्य है। अगर हम बात करें लोकसभा सीट की, सिक्किम की लोकसभा सीट है एक, राज्यसभा सीट भी एक है और वहीं अगर हम बात करें विधानसभा सीट तो वो है बत्तीस। मैं जितने भी मैं आपको स्टेट के बारे में एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ इसमें से डायरेक्टली क्वेश्चन हर एग्जाम में बनते हैं। और आपको मैं फ्रेंड्स ये भी बता दूं, आपसे एग्जाम में पूछते हैं कि किस राज्य की सीमा तीन देशों से लगती है, जिसमें कि एक नेपाल है, भूटान है और चीन है, तो आपका आंसर होगा सिक्किम। सिक्किम के प्रमुख दर्रे देख लेते हैं, यानी कि पासिस देख लेते हैं। तो नाथुला दर्रा और जेलेपला दर्रा, ये दोनों प्रमुख दर्रे हैं सिक्किम के। और कंचनजंगा पर्वत जो है फ्रेंड्स ये भी सिक्किम में स्थित है। और कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान जो है ये भी सिक्किम का एक प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान है, ये आपने याद रखना है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, एशियन स्नूकर चैंपियनशिप 2021 का खिताब किसने जीता है? तो सही आंसर है इसका ऑप्शन ए पंकज आडवाणी। पंकज आडवाणी ने फ्रेंड्स एशियन स्नूकर चैंपियनशिप 2021 का खिताब जीता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करते हैं और क्वेश्चन को समझने की कोशिश करते हैं। भारत के पंकज आडवाणी ने आमिर सरकोश को हराकर लगातार दूसरी बार एशियन स्नूकर चैंपियनशिप 2021 का खिताब जीता है। सबसे और मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, स्नूकर खेल होता क्या है। दुनिया में खेले जाने वाले स्नूकर खेल का आविष्कार मध्य प्रदेश के जबलपुर शहर में हुआ था। स्नूकर एक डंडे वाला खेल है जो एक बड़े हरे बनात के ढके हुए मेज पर खेला जाता है। फ्रेंड्स आपने देखा होगा कुछ इस प्रकार का टेबल होता है फ्रेंड्स, ठीक है, और इस टेबल के ऊपर बहुत सारे बॉल्स होते हैं और और इसके चारों कोनों में फ्रेंड्स यहाँ पे होल होता है, ठीक है, और एक स्टिक की मदद से यानी कि डंडे की मदद से फ्रेंड्स ये जो बॉल होता है ना ये हमें होल में डालना होता है। तो इसी को हम स्नूकर खेल बोलते हैं, ठीक है, ये आपने याद रखना बस। और मैं आपको मैंने क्या बताया इस क्वेश्चन में कि एशियन स्नूकर चैंपियनशिप 2021 का खिताब जीता है किसने? पंकज आडवाणी ने। अब देखो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन की टाइप पता क्या थी? पुरस्कार, इस क्वेश्चन की टाइप थी खिताब यानी कि पुरस्कार। तो मैं आपको फ्रेंड्स टॉप फाइव पुरस्कार बता देता हूँ पिछले current affairs के, ठीक है, इस तरह से आपकी एक रिवीजन हो जाएगी। तो मैं आपको बता दूं स्वामी ब्रह्मानंद पुरस्कार जो है वो किसको दिया गया है? आनंद कुमार को दिया गया है।
यूएस ओपन टेनिस टूर्नामेंट में महिला एकल का खिताब किसने जीता है? एम्मा राडुकानु ने जीता है। यूएस ओपन 2021 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? डैनिल मेदवेदेव ने जीता है। फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड 2021 किसने जीता है? मानुमती घीवोला ने जीता है। कछुआ संरक्षण के लिए बहलर टर्टल कंजर्वेशन अवार्ड 2021 किसने जीता है? डॉक्टर शैलेंद्र सिंह ने जीता है। फ्रेंड्स, ये जो एक्स्ट्रा current affair मैं आपको करवाता हूँ ना, मतलब ये आपको जो मैम पढ़ाते हैं current affairs में, उसका बस एक ही मोटिव होता है फ्रेंड्स आपको कि पिछले क्वेश्चंस भी आपको याद हो जाएं और सारे क्वेश्चन हम इसमें इंपॉर्टेंट लेते हैं। अगला क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि हमारी ना हर महीने की जो ई बुक होती है, यानी कि monthly current affairs की ई बुक होती है, जैसे जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त की, अगर आपने पूरे महीने का current affair रिवाइज करना है तो फ्रेंड्स वो ई बुक आप बाय कर सकते हो। उसका जो लिंक है वो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, वहाँ से जाके फ्रेंड्स आप उसको बाय कर सकते हो। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत के सत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो उसका सही आंसर है option B R Raja Rithvik. R Raja Rithvik Rithvik जो है ये भारत के सत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर यानी कि चेस ग्रैंड मास्टर बने हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ फ्रेंड्स, जो आर राजा ऋत्विक हैं ये तेलंगाना राज्य से हैं। सत्रह वर्षीय आर राजा ऋत्विक ने हंगरी के बुडापेस्ट में विजोर कैप्जो ग्रैंड मास्टर शतरंज टूर्नामेंट में यह ग्रैंड मास्टर खिताब हासिल किया है। इस तरह वह देश के सत्तरवें ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। और वहीं फ्रेंड्स अगर हम बात करें सिक्सटी नाइनवें ग्रैंड मास्टर की, तो फ्रेंड्स वो थे हर्षित राजा, मतलब इससे पिछले वाले कौन थे? हर्षित राजा। ये आपने याद रखना है। ये तो फ्रेंड्स मैंने आपको बता दिया कि आर राजा ऋत्विक भारत के सत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर बने हैं। अब फ्रेंड्स मैं आपको एक चीज़ और समझाना चाहता हूँ कि पूरे विश्व में जो शतरंज का खेल होता है ना, उसे फिडे संस्था रेगुलेट करती है। एग्जाम में पूछते हैं कि शतरंज खेल को कौन रेगुलेट करता है? फिडे रेगुलेट करता है। क्रिकेट के खेल को कौन रेगुलेट करता है? आईसीसी रेगुलेट करता है। ओलंपिक खेल को कौन रेगुलेट करता है? आईओसी रेगुलेट करता है। टेनिस को कौन करता है? एटीपी करता है। फुटबॉल को कौन करता है? फीफा करता है। ठीक है, वैसे ही फिडे करता है शतरंज खेल को। फिडे का फुल फॉर्म होता है friends international chess federation, Hindi में विश्व शतरंज महासंघ होता है। 20 जुलाई 1924 को स्थापना हुई थी फिडे की। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मुख्यालय ल्यूसाने, जो कि स्विट्जरलैंड का एक शहर है, यहाँ पर हेडक्वार्टर है। अध्यक्ष हैं आर्करी डवोरकोविच, ये आपने याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय लाल पांडा दिवस 2021 कब मनाया गया है? आंसर है इसका ऑप्शन ए 18 सितंबर को फ्रेंड्स अंतर्राष्ट्रीय लाल पांडा दिवस के रूप में मनाया जाता है। लाल पांडा संरक्षण के मुद्दों के लिए जन जागरूकता और समर्थन बढ़ाने के लिए हर साल सितंबर के तीसरे शनिवार को अंतर्राष्ट्रीय लाल पांडा दिवस मनाया जाता है। फ्रेंड्स एक चीज़ आपने समझनी है यहाँ पे कि यहाँ पे बात हो रही है अंतर्राष्ट्रीय लाल पांडा दिवस 2021 की। तो ये मैंने आपको क्या बताया कि सितंबर का जो तीसरा शनिवार होता है, यानी कि 18 सितंबर, जो कि तीसरा शनिवार था 2021 का, सितंबर महीने का, इस दिन मनाया जाता है। मतलब फ्रेंड्स की डेट फिक्स नहीं होती है। 2022 में फ्रेंड्स इसकी डेट अलग हो सकती है। बस आपने इतना याद रखना है कि सितंबर के तीसरे शनिवार को मनाया जाता है और 2021 में 18 सितंबर को मनाया गया है। 2021 में यह दिवस 18 सितंबर 2021 को मनाया जा रहा है। रेड पांडा नेटवर्क द्वारा 2010 में इस दिवस की शुरुआत की गई थी। पहला अंतर्राष्ट्रीय पांडा दिवस 18 सितंबर 2010 को मनाया गया था। और फ्रेंड देखो, इस क्वेश्चन की टाइप थी महत्वपूर्ण दिवस, तो मैं आपको सितंबर महीने के जो टॉप फाइव दिवस हैं, ठीक है, वो मैं आपको रिवाइज करवा देता हूँ। और हर वीडियो में हम अलग अलग सेट यूज़ करते हैं, मतलब कि अगर मैंने आपको ये पाँच क्वेश्चन करवाऊंगा तो अगली वीडियो में दूसरे पांच क्वेश्चन हम कवर करवाएंगे, ठीक है, मतलब रिपीट नहीं करवाते आपको हम। राष्ट्रीय वन्य जीव दिवस कब मनाया जाता है? चार सितंबर को। अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? आठ सितंबर को। विश्व भौतिक चिकित्सा दिवस आठ सितंबर को मनाया जाता है। हिमालय दिवस नौ सितंबर को मनाया जाता है। वर्ल्ड सुसाइड प्रिवेंशन डे दस सितंबर को मनाया जाता है। और फ्रेंड्स मैं आपको बता देता हूँ कि इस वीडियो के बाद ना आपको सभी क्वेश्चन का मैं आपको एक बार रिवीजन भी करवा दूंगा, ठीक है। और उसके बाद स्टैटिक जीके का एक सेट भी करवाया जाएगा आपको, ठीक है, जिसमें कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे जीके के आपके एग्जाम के लिए। और उसके बाद फ्रेंड्स कल वाले क्वेश्चन का टेस्ट है और टेस्ट के साथ मैं आपको आंसर्स भी बता दूंगा, ताकि फ्रेंड्स आपको सभी क्वेश्चंस कल वाले भी इसी वीडियो में याद हो जाए। मतलब फ्रेंड्स आपको कम टाइम में सबसे ज़्यादा कंटेंट मिलने वाला है, तो पूरा वीडियो आप जरूर देखना, वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। अगला क्वेश्चन है हमारा, क्वेश्चन है हमारा कि घर घर न्याय दिलाने के लिए एक पहल ड्राइव नामक अभियान किस मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है? तो सही आंसर है इसका ऑप्शन बी, कानून और न्याय मंत्रालय। कानून और न्याय मंत्रालय द्वारा घर घर न्याय दिलाने के लिए एक पहल ड्राइव नामक अभियान को शुरू किया गया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। कानून और न्याय मंत्रालय के तहत न्याय विभाग ने टेली लॉ के तहत बड़े पैमाने पर पंजीकरण को प्रोत्साहित करने के लिए एक पहल अभियान शुरू किया है। एक पहल अभियान 17 सितंबर से 2 अक्टूबर तक पूरे देश में चलेगा।
टेलीलॉ का मतलब जान लेते हैं। इसका अर्थ है कानूनी जानकारी और सलाह देने के लिए संचार और सूचना प्रौद्योगिकी का उपयोग करना। ठीक है, और मैं आपको वही बता दूं कि हमारे देश के जो केंद्रीय कानून और न्याय मंत्री हैं किरेन रिजिजू हैं, ये भी आपने याद रखना है। इस क्वेश्चन का फ्रेंड जो टाइप था वो क्या था? अभियान। तो मैं आपको पिछले current affairs के टॉप फाइव अभियान रिवाइज करवा देता हूँ। सेल्फी विद टेम्पल अभियान को शुरू किसने किया है? उत्तराखंड की सरकार ने शुरू किया है। इलेक्ट्रिक वाहनों को अपनाने पर जोर देने के लिए शून्य अभियान किसने शुरू किया है? नीति आयोग ने शुरू किया है। सड़क किनारे रेहड़ी पटरी वालों को डिजिटल पेमेंट लेने में सक्षम बनाने के लिए किस अभियान को शुरू किया गया है? मैं भी डिजिटल 3.0। आयुष आपके द्वार अभियान को किसने शुरू किया है? आयुष मंत्रालय ने। वृक्षारोपण अभियान 2021 को किसने शुरू किया है? कोयला मंत्रालय ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, 19 सितंबर को भारत पाकिस्तान युद्ध में विजय के 50 वर्ष पूरे होने के जश्न में भारतीय सेना ने किस शहर में स्वर्णिम विजय वर्ष मनाया है? सही आंसर है ऑप्शन सी जयपुर। राजस्थान की राजधानी जयपुर है। यहाँ पर स्वर्णिम विजय वर्ष मनाया है किसने? भारतीय सेना ने। इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। भारत पाकिस्तान युद्ध में दुश्मन को धूल चटाने वाली भारतीय सेना जीत के 50 वर्ष पूरे होने पर स्वर्णिम विजय वर्ष सेलिब्रेट कर रही है। इसके तहत राजस्थान की राजधानी जयपुर में दो दिवसीय कार्यक्रम का आयोजन हुआ है। फ्रेंड्स, बात हुई है भारतीय सेना की, तो मैं आपको भारतीय सेना यानी कि भारतीय थल सेना के बारे में बता देता हूँ। इंडियन आर्मी भी कहा जाता है। एक अप्रैल 1895 को स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। थल सेना दिवस, भारतीय थल सेना दिवस 15 जनवरी को हर साल मनाया जाता है। और हमारे देश के जो थल सेना अध्यक्ष हैं उनका नाम है जनरल मनोज मुकुंद नरवणे। अगला क्वेश्चन है, फेसबुक इंडिया के पब्लिक पॉलिसी डायरेक्टर कौन नियुक्त हुए हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए राजीव अग्रवाल जो हैं ये फेसबुक इंडिया के पब्लिक पॉलिसी डायरेक्टर नियुक्त हुए हैं। बात फ्रेंड्स यहाँ पे फेसबुक की हुई है, फेसबुक के बारे में जान लेते हैं। फेसबुक एक सोशल नेटवर्किंग साइट है। 2004 में स्थापना हुई थी। कैलिफोर्निया यूएसए में मुख्यालय है। मार्क जुकरबर्ग सीईओ हैं फेसबुक कंपनी के। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। संयुक्त राष्ट्र की संस्था जिसे जिसका नाम है UNCTAD के अनुसार 2021 में भारत की जो जीडीपी विकास दर है कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया गया है? सही आंसर है ऑप्शन बी 7.2 प्रतिशत UNCTAD ने 2021 में भारत की जीडीपी विकास दर रहने का अनुमान लगाया है। अब मैं आपको बताता हूँ कि जीडीपी होता क्या है। सबसे पहले इसका फुल फॉर्म होता है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। हिंदी में फ्रेंड्स फुल फॉर्म होता है सकल घरेलू उत्पाद। किसी निश्चित चालू वर्ष में किसी राष्ट्र द्वारा उत्पाद उत्पादित समस्त वस्तुओं व सेवाओं के कुल मूल्य को हम सकल घरेलू उत्पाद यानी कि जीडीपी बोलते हैं। व्यापार और विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन ने भारत की आर्थिक विकास दर विकास दर को 2020 में सात प्रतिशत भारत की आर्थिक विकास दर को 2020 में सात प्रतिशत के संकोचन के मुकाबले 2021 के लिए चार साल के उच्च स्तर 7.2 प्रतिशत पर पहुँचने का अनुमान लगाया है। किसने? यूएनसीटीएडी ने। अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इस दर पर भारत चीन के बाद सबसे तेजी से बढ़ने वाली अर्थव्यवस्था होगी, जिसके 8.3 प्रतिशत बढ़ने का अनुमान है। फ्रेंड्स, यहाँ पे बात यूएनसीटीएडी के बारे में हुई है, इसके बारे में बता देता हूँ मैं आपको। United Nations Conference on Trade and Development full form होता है। 30 दिसंबर 1964 को स्थापना हुई थी। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में मुख्यालय है यूएनसीटीएडी का, याद रखना है आपने। और महासचिव कौन है? रेबेका ग्रीनस्पैन। आखिरी क्वेश्चन कर रहे हैं इस वीडियो को, और इसके बाद फ्रेंड जो रिवीजन वाला पार्ट है, स्टैटिक जीके वाला पार्ट है, कल वाले क्वेश्चन का टेस्ट वाला पार्ट है, वो जरूर देखना आप पूरे इस वीडियो में। क्वेश्चन है हमारा आखिरी, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने shining Sikh youth of India नामक पुस्तक का विमोचन किया है। इस पुस्तक को किसने लिखा है? सही आंसर है option C doctor Prabhleen Singh ने शाइनिंग सिख यूथ ऑफ।